स्वागता आपका Pixel Vector Graphics में नमश्खार, मैं हूं सुमित और किम के एक और मज़दार से टिटोयर के साथ फिर से मैं आ गया हूँ तो आज की टिटोयर में एक मज़दार सी चीज़ सीखेंगे हम Galaxy Effect So Galaxy Effect बहुत ही असान तरीका मैं बताउगा गैलिक भी एफेक्ट का वीडियो को ज़रूर पूरा देखना क्योंकि हम बहुत कुछ जानेंगे, बहुत कुछ सिखेंगे आज की वीडियो में, पर उससे बेले लाइक, सब्सक्राइब, शियर और कमेंट करना, बिल्कों न भूले तो स्वागत है एक बार फिर से आप लोग का आईए स्टार्ट करते हैं, तो मैंने एक एमेज को ओपन किया और उसका बैगराउंड को रिमूव कर दिया, ठीक है, यह देखिए पहले है कुछ इस तरह से था, और अब यह कुछ इस तरह से, बैगराउंड को किस तरह से रिमू करना है, उस वीडियो को देखना है, तो लिंक आपको हमेशन की तरह डिस्क्रिप्शन में मिल जागा, या तेरी वीट्यूब में सर्च किजिए, पिक्जल वैक्ट ग्राफिक्स, गेंट बैगराउंड रिमूव, आपको मिल जाएगा मेरी वीडियो, आप उनको देखकर सी इस इमेज की जगह आप चाओ तो अपना भी इमेज यूज में ले सकते हो, तो सबसे पहले यह करेंगे जी, यहां पर देखिए, बैगराउंड को मैंने मास्क के साथ रिमूव किया है, अब यह करेंगे, मास्क और इमेज को मर्ज कर देंगे, तो यहां पर आपने क्लिक कर लेना है, अप्लाई लेर मास्क, तो यह देखिए, यह मर्ज हो जाता है, नीचे वले लेर की जरूरत नहीं है, चाओ तो रखो, चाओ तो आप इसको डिलीट कर देना, तो फिर्स और फाल हम यह करेंगे, जी, इसको हम ब्लैक और वाइट करेंगे, तो ब्लैक और वाइट क आपके जो इमेज है, उसमें कौन सा मूड अच्छा लगता है, आप देख लेना, वोई मूड यूज करना है, ठीक है, मैं ज़रा तर लुमा को यूज करता हूँ, और मैं आपके कर रहा हूँ, तो हमें कुछ इस तरह से मिल जाता है, अब हमने यह करना है, जी, जो डार्क ह है, उसको फोड़ा सा और डार करेंगे, जो ग geldi है, तो जो लाइट है, यंडम ऑईट है, उसको और वाइट करेंगे, तो निए, मैं यूज करूँगा, पहले तो हम यूज करेंगे, कर्व को, कर्व का पैनल Oupen हो गया, रिसेट कर दींगे, और इसको ऐस कर्व की जैसा ब आपर से तीन बॉक्स चोड़के थीशरे बॉक्स में आया है और इसको ठोड़ा सा उपर कर दीजिए तो आपको कुछ इस तरह से एक एस कर मिल रहा है अब देखें पहले कुछ ऐसा था आप यह कुछ ऐसा लग रहा है मैं ओके कर रहा हूँ और थोड़ा सा और इसको करेंगे अजिस्ट तो फिर से मैं जा रहा हूँ कलर्स में और कलर्स लेवल्स में ले रहा हूँ यहां पर भी रिसेट मैं करूँगा यहां पर तीन स्लाइडर मिल जाते हैं डार्क, ग्रे एंड वाइट यानि कि ब्लैक, वाइट और ग्रे तो ग्रे को थोड़ा सा राइट की तरफ में लेकी जाऊँगा कुछ ऐसे, अब वाइट को लेफ्ट की तरफ लेके आएगे कुछ इस तरह से अब ब्लैक को राइट की तरफ लेके आएगे अब जितना आपको डार्क चीए उतना आप आगे ले जाएए कुछ इस तरह से ठीक है जी? कुछ ऐसे, या फिर थोड़ा सा पीछे कर लेता है कुछ इस तरह से ठीक है? मैं ओके कर रहा हूँ वो आप अपने हिजाब से अजेस्स कर सकते हो अब एक चीज़ मैं आपको दिखाऊँ यहां पे जो डार कलर है या बलैक है दिरे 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 यह स्मूध होके ग्रे में बदल रहा है और फिर वाइट में बदल रहा है हमें यह जो स्मूध है इसको थोड़ा सा हार्ड करना है या हार्ड एजिस मिलाना है तब ही यह एफेक्ट मज़दार सा लगए तो इसके लिए ये करेंगे जी इसी लेयर पे रहते हुए हम जाएंगे colors और यहां से हम ले लेंगे threshold तो यह देखे threshold अप्लाई हो गया है reset मैं कर रहा हूँ by default वाला value ही ले रहा हूँ आप चाहँ तो इसको adjust करके इधर उधर कर सकते हूँ अब यहां पर मैं एक और image को use मिलूँगा उस image को भी मैं open कर रहा हूँ file में जाएंगे और open as layers और मैं दूसरे वाले image को यहां पर galaxy वाला image है मैं उसको open कर रहा हूँ तो यह open हो गया जी पहले तो यह करेंगे इसको थोड़ा सा color correction करेंगे सबसे पहले इसी layer पर रहते हुए इसका name मैं change कर रहा हूँ मैं इसको bg image कर रहा हूँ ठीक है name देके जरूर चलिया वरना confusing हो जाती है तो मैं अब color correction करूँगा तो सबसे पहले आ जाएंगे colors में और यहां से हम ले लेंगे curves और इसको reset मैं कर रहा हूँ फिर से मैं इसको फोड़ा सा एस करके जैसे मना रहा हूँ हलका सा कुछ इस तरह से देखे लैसा था अब यह कुछ इस तरह से ठीक है हमें कुछ इस तरह से मिल जाता है ठीक है preview मैं दिखा रहा हूँ यह देखे कुछ इस तरह से मिल जाता है मैं okay कर रहा हूँ और अब इस image को मैं लेके आ रहा हूँ एक step इस layer के नीचे तो कुछ इस तरह से आ जाता है अब उपर वाले layer पर आ जाएंगे और उसको select करेंगे अब इसमें करना क्या है जी यह जो dark है यह जो black part है हमें इन सभी black part को select करना है सबसे आसान तरीका है यहां पर आ जाएए देखिए यहां पर आपको एक tool मिलता है select by color tool ठीक है इसको select कर लीजिए कुछ भी नहीं छेड़ना है इसके property में simple इसको black में आकर click कर लीजिए तो जहां-जहां black होगा वह उसको select कर लेगा ठीक है अब इसी में रहते हुए सबसे पहले यह करेंगे जी इस background का एक और मैं duplicate कर रहा हूं right click करेंगे duplicate layer और अब मैं इस पर रहते हुए जाऊँगा mask और यहां से select करेंगे selection और add कर देंगे ठीक है हुआ गया अभी मैं आपको बताता हूं selection को पहले none कर देंगे select में जाकर none करेंगे उपर वाले image को hide कर देंगे और नीचे वाले को भी तो देखिए हमें कुछ इस तरह से मिल जाता है ठीक है अब थोड़ा सा और मज़दार बनाने के लिए आप चाओ तो background इसका change कर सकते हो तो मैं इस वाले layer के उपर यानि इन दोनों layer के बीच में transparent background चाहता हूं तो transparent background ले लेंगे याद रखिए fill with में transparency ज़रूर किये okay कर देंगे अब आ जाएंगे हम gradient टूल में तो gradient apply करेंगे तो gradient tool मैंने select कर लिया और यहां पर आ जाएंगे यहां से कोई भी आप ले सकते हो मैं 412 RGB ले रहा हूं 412 background RGB और नीचे आ जाए तो यहां पर आपको मिलता है शेप शेप में आपको मिलेगा linear by default पर आपने select करना है रेडियल ठीक है जी रेडियल को select करके center to aegis यानी की बीच में से बिलकुल aegis तक आपने track करना है ठीक है अब देखें यहां पर black आ रहा है black मुझे चीए बाहर के तरफ point मुझे अंदर चीए तो सबसे पहले इस point को select करेंगे यहाँ पर आजेंगे तो पहले तो मैं इसको कर रहा हूँ जी डार क्रे यह टरे नी नीचे white ही रहने चीए, पहले एक बर चेक कर लेते हैं, यह pure white है कि नी जी अब इसको reverse कर देंगे, reverse के लिए देखें यहां पर एक बट्न ने इसको click करेंगे तो यह reverse हो जाता ह तो चाहो तो एंटरप्रेस कर लिए यह सबसे आसान तरीका यहां से आप मूब टूल लेंगे तो यह ग्रेडिंट अप्लाइट हो जाए तो देखिए हमें कुछ इस तरह से गैलेक्जी एफेक्ट मिल रहा है आप चाहो तो ऐसे भी यूज़ कर सकते हो यह फिर एक तरीका और है मैं आ रहा हूँ जी नीचे वाले इमेज को जो हाइट कर रखा था इसको मैं शो कर रहा हूँ और यहां पर आ रहा हूँ इस वाले इमेज में यह जो हमने ग्रेडिंट वाला लियर क्रियेट किया है इसको सेलेक्ट करेंगे और यहां पर आ जाएंगे मूड में यूज़ कर सकते हो तो उस तरह से आप इसको भी यूज़ में ले रहा हूँ सो डन उमीद करता हूँ कि आज का टुटरियल आपको ज़रूर पसंद आयोगो पसंद आये तर नाइक ज़रू कीजिए सब्सक्राइब लिए परस्ट आवाए मेरे चैनल पे तो प्रेश सब्सक्राइब ज़रू कर लिजिए किसी बिदर क्वेश्चेन ना इस वीडियो से रिलेटेड आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं अगले लिए के टुटरियल लिए एक और नए टॉपिक के साथ फिर से हम मिलेंगे थाक्स पर वाचिंग